गर्ल्स कॉलेज में एक मैम ने ज्वाइन किया। मैम बहुत ही खूबसूरत थी और सबसे बहुत प्यार से बात करती थी। थोड़े ही समय में मैम सभी लड़कियों के साथ घुल मिल गई। एक दिन लड़कियों ने मैम से उनकी उम्र जाननी चाहिए। मैम ने बताया कि मैं 28 साल की हूँ। तब लड़कियों ने पूछा कि क्या आपकी शादी हो चुकी है? मैम ने कहा नहीं। लड़कियों ने पूछा आप तो बहुत सुंदर हैं, फिर भी आपने शादी क्यों नहीं की? मैम ने कहा मैं आपको एक स्टोरी सुनाती हूँ। एक औरत थी, उसका पति बेटा चाहता था। उसने पत्नी को धमकी दी, अगर उसे बेटा नहीं हुआ और बेटी को जन्म दिया तो वह बेटी को बाहर फेंक देगा। औरत प्रेग्नेंट हुई और उसने एक बेटी को जन्म दिया। आदमी ने अपनी जुबान के मुताबिक नवजात को बाहर चौराहे पर छोड़ दिया। बेचारी माँ अपनी नवजात बेटी के लिए सारी रात रोती रही, लेकिन कुछ कर नहीं पाई। पिता सुबह नवजात बच्ची को देखने गया, लेकिन बच्ची को किसी ने नहीं उठाया था। वह बच्ची को घर ले आया। रात को फिर से नवजात बच्ची को यह सोचकर चौराहे पर छोड़ आया कि कोई ना कोई उसे उठा ले जाएगा, लेकिन किसी ने भी उस बच्ची को नहीं उठाया। वह फिर से उस बच्ची को वापस घर ले आया। भगवान की मर्जी समझकर बच्ची को घर पर रख तो लिया, लेकिन उस बच्ची के साथ उसे कोई लगाव नहीं था। औरत दोबारा से प्रेग्नेंट हुई, उसने दो जुड़वा बेटों को जन्म दिया। पिता की जैसे सारी मुरादें पूरी हो गई, उसका पूरा ध्यान अपने दोनों बेटों की इच्छाओं को पूरा करने पर होता था। बेटी अपनी माँ से बार बार सवाल पूछती, माँ पापा मुझे पसंद क्यों नहीं करते? माँ के पास बेटी के सवालों का कोई जवाब नहीं होता था। माँ ने जैसे तैसे करके अपनी बेटी को पढ़ाया लिखाया। बेटी का पूरा बचपन पिता के प्यार के बिना गुजरा। बेटे पढ़ने के लिए बाहर चले गए। एक दिन पिता की तबीयत खराब हो जाती है, उनको अस्पताल में भर्ती करवाना पड़ता है, जहां उनको डॉक्टर ने बताया कि उनकी दोनों किडनियां खराब है। पिता बेटों के पास फोन करते हैं, इस उम्मीद से कि जब बेटों को इस बात का पता चलेगा तब दोनों अपनी किडनी देने के लिए तैयार हो जाएंगे। इधर जब बेटों को पता चला कि उनके पिता की किडनी खराब है, उन्होंने अपने पिता का फोन उठाना ही बंद कर दिया। बेटी अपनी एक किडनी अपने पिता को दे देती है। जब पिता को इस बात का पता चला, पिता की आंखों में पश्चाताप के आंसू थे। पिता अपनी करनी के लिए बेटी से माफी मांगते हैं। लड़की अपनी पिता के गले लगकर खूब रोई। लड़कियां बड़े ध्यान से अपनी मैम की बात सुन रही थी। सबकी आंखों में आंसू थे। तभी एक लड़की ने मैम से पूछा, वह लड़की कौन थी? मैम ने कहा कि वह लड़की मैं ही हूँ। माता पिता के कारण मैं शादी नहीं करना चाहती, क्योंकि मेरे बाद उनकी देखभाल कौन करेगा। दोस्तों, बेटियां बहुत अनमोल होती है, माँ बाप का दर्द समझती है, घर को रोशन करती है।